नमस्कार दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल एसस एनलेसिस पर आपका एक बार फिर से हादिक स्वागत है आज मैं चर्चा करूँगा निफ्टी 50 के एनलेसिस पर और उसके बाद मैं बैंक निफ्टी कभी विस्तार से एनलेसिस करूँगा तो आईए सबसे पहले देखते हैं कि निफ्टी में जो ग्रावट है वो इतनी तेज क्यों होती जा लिए दिन पर दिन जैसा कि आप यहां देख सकते हैं कि यह वही चार्ट पैटरन है जिसमें मैं पिछले अपने कई अनलेसिस रेच चुका हूँ और यह मेरी डिफिंट डिसिस जोंस हैं यह मेरी सबसे टॉ कहता हूँ जहां जाने पर निफ्टी में अक्सर सेलिंग देखी गई है आप यहां से देखें यानि पिछले दिसम्बर दोजा अठाव से तो यहां आप देखें कि जब जब निफ्टी ने इस अप्टेंड के इस राइन को तोड़ा इस वाली डिसिस जोंस को इस जोंस में हमेशा निफ्टी में एक भारी मातर सेलिंग देखें गई यहां आपने एलेक्शन में जो रिजर्ट आए उसके चलते उमीदों में निफ्टी में एक तेजी देखी यहां माई के माईने में यहां 29 माई से आप देख सकते हैं कि यहां आप देख सकते हैं कि निफ्टी में तेज एफट मुव रहा एक तेजी बरकार थी तीन जून तक जब निफ्टी ने बारा जार के रवर को तोड़ा पर तो यहां पहुंचते ही आप देखें कि यह डेरी चार्ट में कितनी तेज ग्रावट अब तक जारी है यहां निफ्टी में चार जून को एक एग्जरस्टि देखी जो ग्यारा जून तक जारी रही तब यहां निफ्टी में एक एग्जोस्टिफ हैमर फॉर्म हुआ ग्यारा जून को और उसके बाद निफ्टी में एक तेज ग्रावट यहां देखी गई इस ग्रावट में निफ्टी ने ग्यारा जार छेसो सतावन के इस्तर पर र उमीदों के चलते एक फिर से एक उपर की चार्ज पकड़ी और निफ्टी वापस इस बुलिश अप्टेंड जोन में प्रेश किया निफ्टी ने और यहां जब पाज जुलाई को बजट आया तो जो लोगों को उमीदे थी जो निविशिकों को उमीदे थी बजट से वो शाय कर रहा और यहां से निफ्टी में हमने तेज ग्रावट देखी और यहां आप देख सकते कि निफ्टी ने फिर से पांच जुलाई को एक बार फिर से एक बार बारा जार के सर को तोड़ने कोश्की थी पर उन्तु पांच जुलाई को एक फिर से एक्जोस्टिफ केंडर यह नहीं ना दिखाई दिया और निफ्टी में एक ऊप्श्वावट जारी रही और ये ग्रावट इक डेहरी चार्ट में जारी थी नौ जुलाई तर 8 Release 10 जेकर नौ जुलाई तक ते ग्रावट देखी निफ्टी में जहां निफ्टी ने 11455 के स्थर पर सपोर्ट लिया और फिर से एक वापसी हुई और आप यहां देखें कि 11688 तक यह वापसी हुई निफ्टी में परन्त फिर हमने यहां एक फिर से एक्जोस्टिफ केंडल का फार्मिशन देखा 17 जुलाई को और 17 जुलाई के बाद हमने 18 जुलाई से एक भारी बिक्वारी निफ्टी में देखी जा रही है एक डेवी चार्ट में एक केंडल एक दिन की मुव्मेंट को रेपेजेंट करता है तो यहां आप देख सकते हैं कि निफ्टी में यहां निफ्टी में 18 जुलाई से 18 जुल फिर से एक उपर से शुरात की यानि ग्यार जार 630 के आसफार्ट से परंटो यहां निफ्टी में एक भारी सारिंग देखे गई जहां निफ्टी ने ग्यार जार 396 तक नीचे निफ्टी आया है यदि मैं आपको जूम करके दिखाऊंगा तो आपको पता रगए है कि तक एक गडाउन दे सकता है और यदि निफ्टी ग्यार 402 के इस्तर पर ओपनिंग भी जी निफ्टी में हमने देखी तो भी निफ्टी में एक भारी दवाव एक सर्विंग प्रेशर देखा जाएगा जो कि निफ्टी को नीचे ग्यार 300 के लेवर तक धके सकता है स्रफ सु निफ्टी उस स्रिती में जब निफ्टी IMPORTANT SAPPORT REVELS को तोड़ जाता है जैसा की 11600 के IMPORTANT SAPPORT REVELS को तोड़ आ यहां देखें कि जब निफ्टी ने 8 जै को जब इस IMPORTANT SAPPORT REVELS को तोड़ा था 11600 के जो कि बजट के आने से पहले NIFTी का IMPORTANT SAPPORT REVELS रहा है 11698 का आप यहां द्यान से देख सकते हैं कि जब निफ्टी ने आठ जॉलाई को इस सपोर्ट को तोड़ दिया तो फिर से यह सपोर्ट रिवर जब निफ्टी नीचा आ जाता है सब्जार के तो अब यह बन चुका है पूरी तरह से जाने पिर ने बार बार इस तोड़नी कुछ की पर तो निफ्टी ने भारी सारिंग अब देगी जा रही है क्योंकि ग्यारा जार च्छेसो अटारीस का जो सपोर्ट रेवर था बजट से पहले वह फिल से एक बार एक एहम रेजिस्टेंस रेवर बन चुका है निफ्टी के लिए जैसा कि आप यहां देखें कि इस रेवर रेजिस्टेंस को तोड़ने की और परंट फाइनरी नीचे आया इन रेवर तक यानि ग्यारा जार एक सो पैंतारेस तक जब दिफ्टी ने इस रेजिस्टेंस रेवर को एक गैप आप के साथ इस रेजिस्टेंस को पार किया यहां पर यानि बीस मही को आप यहां देखें तो निफ्टी ने इस रेवर पर फिस से कई बाब सपोर्ट हुई 11680 के रेवर पर आप देख सकते हैं कि निफ्टी बजट के आने से पहले बाल बाल इस रेवर पर यानि 11680 पर एक अच्छी सपोर्ट निफ्टी को मिल रहीती है ग्रावट में तोरन तो आट जुड़ाई को निफ्टी ने इस सपोर्ट तोड दिया है 11688 के अब निफ्टी के लिए यह सपोर्ट रेवर एक रिस्टेंस में फिर से कनवर्ट हो चुका है जैसा कि यहाँ पर था अब निफ्टी को इस रेवल इस रेवल को तोड़ने के कि उमीद कम से कम बुझे तो नहीं है कि निफ्टी में कोई ऐसा पॉजिटेब नीज फुरो आ जाए तो वही निफ्टी इस इमिटेट रिजिस्टेंस रिवर को तोड़ सकता है परन्तु यहां जैसे कि आप देख सकते हैं कि निफ्टी ने फिर से एक बार कोशिच की ग्यार के नीचे जिसने निफ्टी को धकेर दिया है जहां मुझे अब उम्मीद है कि यह तूट गया जो की बहुत एहम रिवर निफ्टी के लिए तो निफ्टी के लिए फिर से यह रिवर यारी ग्यावजा तीन सो अठासी का जो रिवर है यह तूट जाता है नीचे की नीचे का जोन था अब इस अप्रेंट जोन का यह वागा जिसे मैं एक कंसॉलिडेशन जोन कहता हूँ यहां जहां निफ्टी में कुछ देर कंसॉलिडेट करने के बाद फिर से बाइंग देखी जाती है जैसा कि यहां आप देख सकते हैं निफ्टी यहां आया था एक जिरावट पर ही निफ्टी ने इन स्टरों को भी तोड़ दिया है और वो इस अपवर्ट ट्रेंट से बाहा आ चुका है इस अपवर्ट ट्रेंट को नीचे की वो निफ्टी ने तोड़ा है तो आप देखना कि निफ्टी नीचे एक भारी दवाब में हम निफ्टी दिखे निफ्टी देख सकता है क्योंकि निफ्टी जो immediate support है यानि 11,392 का इसको भी अका निफ्टी ने तोड़ दिया तो निफ्टी के लिए अब एहम resistance होगा immediate resistance इसे मैं कहूंगा यहां से मैं निफ्टी में एक तरेज गावर्ट देखता हूँ जहां निफ्टी को पहले support 11,162 के सरफ मिल सकता है जहां से निफ्टी में एक bounce back देख सकते हैं अगरे हफते में परन्तु यह गावर्ट जारी रह सकती है और सबसे हैं हमें देखना होगा कि यदि एक डेली time frame में निफ्टी ने इस 200 days moving average को तोड़ दिया तो क्या होगा तो दो से ने तोड़ दिया तो निफ्टी एक भारी मंदी के दौर में जा सकता है इसमें कोई शक नहीं है क्योंकि यदि हम गोर्ड की movement को देखें तो गोर्ड अभी अपने एक peak levels पर जिसे मैं कहूंगा क्योंकि विश्व के सारे central banks गोर्ड की खरिदारी करने रगे हुए हैं जिस सारे central banks हैं उनकी दर से ये gold में buying क्यों जारी है क्योंकि वने अशंका है कि अब पूरा विश्व एक मंदी के दौर में जाने वारा है सभी central banks को ये उमीद है कि world की equity markets जल्दी ही एक मंदी के दौर से गोजरने वारी हैं world के सभी equity बजारों में एक ग्रावर्ड का दौर जार हो सकता है जैसा कि शुक्रवार को यूएस के शेर बाजार भी काफी ग्रावर्ड के साथ बंद हुए जो कि अपने उच्तम स्तरों को छुआ था जिन्नोंने पिछले हफ्ते में परन्तु अब वो उस पीगे वर से एक तेज ग्रावर्ड एक आने वारी मंदी को दिखाती है जहां विश्व के सभी सेंटर बेंक गोल्ड में रगातार बाइंग जारी रखे हुए हैं ये एक क्लियर संकेट है कि आने वारे दिनों में भारत के शेर बाजार भी इस मंदी के दौर से बच नहीं पाएंगे तो दोस्तों यहां साबदान रहना होगा और सबसे एहम हमें देखना होगा कि क्या एक डेली चार्ट में आने वारे हफ़ते में निफ्टी इस एहम लेवल को अगर तोड़ गया तो क्या होगा क्या वो इस लेवल पर सपोर्ट रेगा या नहीं यह जो आप यहां देख रहे हैं यह 200 डेस मोहीं आवेज है जो निफ्टी को एक एहम सप 23 के लार पर है यह निफ्टी अगर बाउंस बैक भी लेता है तो वो एक अपसाइट बड़ी एक लिमिटेट होगी जो निफ्टी को ग्यावाजार दोसो साट के लेवल से फिर से एक बार निफ्टी में सारिंग देखी जाएगी तो दोस्तों यह मेरा निफ्टी के लिए 22 जुलाई से लेकर छे अगस्त तक का एक एक एक्स्पेक्टेट मूविंग जोन है जहां निफ्टी इन लिवर्स पर एक अप डाउंस दिखा सकता है और मेरा मना है कि निफ्टी में ये ग्रावाट निफ्टी को दस अजार के लिवर्स तक नीचे धखे सकती है तो तयार रह हैं निफ्टी में आने वारी उधर पुधर को देखने के लिए आईए मैं आपको बताना चाहूँगा कि निफ्टी में जो ये एक सर्विंग प्रेशर देखा जा रहा है ये क्यों है क्योंकि बैंकों के बड़ते हुए नॉन परफर्मिंग असेट्स अभी वी एक भारी च के साथ हुआ उसकी लिस्ट में अब अबराबाद बैंक भी शामिल है और अनकरी बैंक शामिल हो चुके हैं तो इन सब बैंकों की चलते हैं वो कंपनिया जो अर्वेड़ी दिवारिया हो गोशित हो चुकी हैं वो इतने बड़े-बड़े नॉन परफर्मिंग असेट्स क्र यह थैं लिसका अथर निफ्टी में ग्रवट को जारी रख्या हुए है तो बैंक निफ्टी में आया हर मूफ अब निफ्टी की दिशा तैई करेगा क्योंकि निफ्टी की हर मूव्मेंट अब बैंक निफ्टी के मूव्मेंट से प्रावर्थ हो चुकी है अब देखना होगा कि भारत ये सरकार इस दिशा में क्या कदम उडाती है यदि कोई solid कदम सामने आता है इस बंकों के भड़ते होगे non-puffering assets को रोकने के लिए तो ही निफ्टी में एक वापसी में इस रवर्थ से देखता हूँ कि निफ्टी 200 days moving average के ऊपर कुछ support रहे पाए अन्य था निफ्टी में ये ग्रावट जारी रहने वारी है तो आईए अब एक बार चर्चा करते हैं निफ्टी एक corporate options का तो दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं कि निफ्टी की जो expiry 25 जुवाई 2019 को है ये उसकी corporate chain का एक analysis होगा शुकर रहा को निफ्टी ग्याँ जार 419 के ज़र पर बंद हुआ है यहाँ आप देख रहे हैं तो अब हम देखते हैं कि 11419 का मतब है कि 11400 और 11400 के strike price के बीच में यहाँ निफ्टी बंद हुआ है तो यहाँ जदी आप puts के उपर जहन दें यहाँ आप देख सकते हैं कि 11500 क के strike price पर puts में 643,000 puts की unwinding की देख रहे हैं आप यहाँ पर इस unwinding का मतब है कि ट्रेडर जो हैं अशुरस्त हैं कि निफ्टी अब 11500 के उपर जाने वाला नहीं है यह unwinding जो होती है puts की वो इसी दिए होती है कि जब नुरिश्कों को विश्वास हो जाता है कि निफ्टी अब इ 3,47,000 puts की unwinding है और 11,500 के strike पर इस पर 6,47,000 puts की unwinding है जो की दिखा रहा है कि निफ्टी में कितनी बड़े इस्तर पर puts की unwinding होई है यहाँ open interest भी आप देखें तो 18,000 का है 11,500 के स्तर पर और 11,450 के स्तर पर यहाँ आप देख सकते हैं कि 2,52,000 नए puts की राइटिंग है जो और open interest से 7,88,000 सबसे राइट जो नए puts की creation है वो यहाँ 11,400 के राइट पर है आप यहाँ देख सकते हैं कि यहाँ पर 11,400 के strike पर इस पर 7,70,000 puts की राइटिंग है और open interest से 26,60,000 के असपर तो इतना बड़ा open interest यह दरशाता है कि निफ्टी में ग्राबाट कितनी तेज हो सकती है आ आप उससे नीचे देखें तो यहाँ 11,400 के स्तर पर 7,70,000 नए puts की creation है और वहीं 11,350 के स्तर पर 5,60,000 नए puts की creation है और 11,400 के स्तर पर 5,60,625 नए puts की writing है सबसे ज़्यादा मैं कहूंगा है कि 11,300 के strike पर 4,80,000 नए puts क्रेट हूए हैं और open interest से 30,000 चारेस हजार तो इतना बड़ा open interest जो है यह दिखावाया है कि nifty 11,300 के रवर को भी तोड़ सकता है आने और सोंगार को और यहाँ यदि हम नीचे और जाते हैं तो आप यहाँ देखें कि 11,100 के स्तर पर भी put writing है जहांकि नए 4,500,000 नए puts की writing है और open interest से 12,600 तक्रीबन जो की दिखावाया है कि nifty में जो बेरिश पेशर है वो जो निफ्टी को ग्यार जार एक सो के नीचे भी दखेज देखता है क्योंकि निफ्टी में यहाँ चार राट puts का एड़ होना यह दिखावाया है कि nifty में बेरिशनेस कितनी अधिक है क्योंकि open interest अभी भी बार राट साथ ह जार का है और यदि हम यहाँ कॉस की हो ध्यान दें तो आप यहाँ देख रहे हैं यहां निफ्टी में ग्यार जार पांसो के स्तर पर चौविस लाट चौड़ा जार नए कॉस की राइटिंग है और open interest अधिक है और वहीं ग्यार जार चासो के लिवर पर इस पर नए कॉस की जो संक्या है वो पांच राक्शेट हेट चासट हे जार तो यहां देखें कि कोई जाडा उस्ताह नहीं दिख रहा यह याँ कॉस की अगर ध्यान दें तो यहां 12 चाफ कांड डियाल हैं ज्में स्टरिवार के सब्सक्राइग करें कि मुझा कोड़ें कि इस्तिती 106 007-3 अस्तर एक स्टिट का काम करेगा यहां परन्तो यहां नीचे के ग्रवट में निफ्टी को मैं यहां 1100 के ग्रवाइज की देखें तो जो पूर्ट की जो क्लियेशन वह कफी है घ्र सपार आईए अब बात करते हैं बैंक निफ्टी के एनलिस पर यहां आप जो रहे हैं यह बेंक डिफ्टी का एक डेरी चार्ट है यह आप देख सकते हैं कि बैंक difting में शुक्रबार को यानि 19 बाइब देखी और यह गरवर आप यहाँ से देख रहे हैं कि यह बैंक डिफ्टी में जो गरवरत है यह 31 बार 500 को यह पर जब बैंक डिफ्टी ने रहा रगाता ग्रावट जारी है और यहां देखें कि एक स्ट्रेट डाउन फाल दिखाता है कि बैंक निफ्टी में जो भड़ते हुए नॉन परफिरिंग एसेट्स हैं वो कितने हैवी हो चुके हैं जिनके बहुत से निफ्टी अब यहां नहीं टिक पावा और यहां फिर से हमने हफसे के आखरी दिन यानि 19 जुलाई को एक तेज ग्रावट देगी जिसमें बैंक निफ्टी को नीचे 39,705 किरवर तक धके दिया जहां मुझे उम्मीद है कि सुमवार को बैंक निफ्टी एक गैप डाउन के साथ खुल सकता है जहां बैंक निफ्टी को 39,400 किरवर तक नी चाहते हो देखूँगा मेरे मानना है कि बैंक निफ्टी में यह सेरिंग प्रेशर रगातार जारी रहने वारा है यदि बैंक निफ्टी ने समवार को एक गैप डाउन ओपनिंग दी तो हम बैंक निफ्टी में एक भाली सेरिंग देखेंगे जहां बैंक निफ्टी आने व को तोड़ लिया तो बैंक निफ्टी एक भाई प्रेशर में आ रहने वारा है दोस्तों अगरे पूरे हफ्ते में जा बैंक निफ्टी को मैं पहला सपोर्ट टूइंडेश मुझिंगा रिच पर देखता हूँ अठाई सब्सक्राइब बैंक निफ्टी नहीं एक ग्रवट में मेरा माना है कि बैंक निफ्टी को अगरा सपोर्ट मिलेगा 25,600 के सब्सक्राइब तो यहां हमें देखना होगा कि बैंक निफ्टी क्या समबार को एक गप के साथ खुरता है यदि बैंक निफ्टी ने 39,470 के नीचे गप डाउन ओपनिंग दी तो बैंक निफ्टी में यह जारी हैने वारी है तो दोस्तों बेरा यह वीडियो देखने के आपका बहुत बहुत धन्यवाद यदि वे वीडियो आपका अच्छा रखा हो तो इसे अपने जाता जाता दोस्तों का शेयर करें थेंक यू